हाँ जी ठीक है सर फिर प्रारम करते हैं हाँ जी तो टाकिया विश्यु धाले द्वारा आपको व्याख्यान में आप सब का हिंदी भी भाग की तरफ से तहे दिल से स्वागत हैं तो आज के हमारे प्रमुक्त वक्ता हैं मोहनलाल जाट जी सबसे पहले नमस्कार सर आपको जी आपका संक्षिप्ट पर इचय देना चाहूंगी आप राजके कन्या सनातकोत्तर महा विध्यल्य सेक्टर 11 चंडी गण में सहायक आचारें एवं हिंदी विभाग्या द्यक्ष के रूप में सेवाएं दे रहे हैं आपके प्रकाशन का विवरण इस प्रकार है आधुनी का जिसका प्रकारोटर है दोहजार-नौँ फिर है स्वातन द्रयत्र हिंदी नाठकों में राष्ट्रियच्यत्षित्तिना शोद परबंद है जिसका प्रकाशन मार्श है प्रकाशित हुए है राष्ट्रिय एवं अंतर राष्ट्रिय सेमिनार वेबिनार में शोध पत्र प्रस्तुति आपकी कुल है साथ एवं प्रति भागिता हैं तेईस में आपने की है ये संक्षित विवरंट डॉक्टर मोहलाल जाट जी का है इसके पशात हम व्याख्यान के अ तांटिया विश्व विद्याले के हिंदी विवाग और मानवी संकाय जो है उनके संकाय दक्ष डीन जो है उनका हार्दिक धन्यवाद और अभी नंदन कि मुझे इस योग्य समझा कि इन्होंने मुझे इस योग्य समझा हाला कि मेरा विश्व हिंदिक है लेकिन इतियास में रूची है तो इन्होंने पूछा मैंने का ठीक है कोई बात नहीं विचार विमर्श करने में कोई अयतराज नहीं होना चाहिए विश्व को पढ़ने पर समझ में आता है तो क्योंकि ये तीसरी व्याख्यान माला है इससे पहले दो हो चुकी है और दोनों को मैं सुन चुका हूँ तो इतना ज्यान और इतनी व्यावस्तित व्याख्या मुझे से तो संभव नहीं होगी लेकिन जो विश्व दिया गया है कि आजादी के अंदोलन में जार समाज का योगदान और उसकी भूमी का ये विशे अपने आप से ही स्पष्ट हो जाता है कि ये भारत की जमीन से जुड़ा हुआ भारत की धर्ती से जुड़ा हुआ एक विशे है और क्योंकि भारत की जमीन का मुख्य आर्थ है खेती हर समाज से और खेती हर समाज में जाट मुक्षी रूप से आते हैं प्राचिन भारत से लेकर के आधुनिक भारत की तरफ अगर हम एक द्रश्टी डालें तो इस समाज का भारत के खत्री और वेश्य वर्ण में स्थान रहा है और प्राचिन राजा महराजा जाट समाज के जो वीर योद्धा होते थे जिन में अदम्य साहस और लड़ने की शक्ती होती थी उनकी वस्तु इस्तिती को जाचते हुए अपनी रेजिमेंट में अपनी सेना में जगे देते थे चाहे वे हाती से ना हो चाहे वे गुड से ना हो चाहे वे पेदल से ना हो या फिर रतवाहिनी क्यों न हो मूल रूप से जाट जो है मैक्स मूलर जो वितियास कार है उसके अनुसार मद्य भारत की एक जाती है और मद्य भारत का तात्वर्य आज के संदर में हम मद्य भारत से लें लेकिंगीन प्राचिन भारत के संदर में मद्य भारत कार था लाहोर, पेशावर, पंज़ाब, सिंद और जहां हम रह रहे हैं हरियाना, राजस्थान, उतर प्रृदेश ये जो पूरा एक शेत्र था, और दोनु काम करने में अदम यसाहस की जरूरत होती है, हस्ट पुष्ट शरीर और मजबूत नेतिक्ता की जरूरत होती है, इमानदारी की जरूरत होती है, जमीन को मा मान करके, उसके सीने को फोर करके, उसमें से काध्यान और जो बहुं मुल्य वस्तुएं हैं, उनको और यहां तक आते हैं तो एक बहुत लंबी चोड़ी इनकी भूमी का और आजादी के प्रती इनका समर्पन देखने को मिलता है मैं आजादी के जो योगदान हैं उनको दो तीन विपागों में विवाजित करके देखना चाहिए हमें मेरे द्रिश्टी कौन से क्योंकि मेरा शोदगार है राश्टी चेतना पर है तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो स्वतंद्रता के लिए संगर्ष करना एक अग्रीम पंक्ति के रूप में यह तो शोबनी है उनका तो नामों लेखाता है और उनकी हम बात भी करेंगे लेकिन जिस समाज ने जिस जाड समाज ने खेती के माध्यम पे पशुपालन के माध्यम से भारत को सम्रिद्ध बनाया भारत की आर्थिक चेतना को एक नई बुलन्दी दी भारत के पशुपालन में विशिष्ट योगदान दिया और प्रकर्ति को और धर्ति को अपनी मा माना और उसकी पूजा की तो राश्टिच इतना के ये भी अलग सुर है जिसे हम सोपान के रूप में देख सकते हैं और स्वतंत्रता आंदोलन के अलावा इन लोगों ने जो विशिष्ट रूप से इन सब की सेवा करते हुए भारत देश को समर्द बनाया है समाजिक चीदना जाहिर ही है उसकी बाद भी हम करते हैं जाट मुकी रूप से पेशावर से लेकर के अभी वर्तमान में उतरप्रदेश जिसमें पश्रिमी और पुर्वी पंजाब आ जाता है हरियाना विशिष्ट रूप से आता है राजसान का बुवाग कुजरात मद्य परदेश और पश्चिमी उतरप्रदेश उत्राखंड ही माचल परदेश दिल्ली यह मुकी रूप से जाट बहुलिक शेत्र है और इस जाट बहुलिक शेत्र में तीन परकार की जाटों की ज मुसलिम जार समाज जो पश्चिमी पंजाब और सिंद में पेशावर में रावल पिंडी में विशेश रूप से विद्यमान है और उनके अगर नेताओं के नाम लिए जाए तो आसीफली जरदारी और हिनारब्बानिक खान यह आज भी नेता है और इनके जू पुरके थे उन्होंने आजादी के अंदोलन में योगदान दिया ही था क्योंकि यह पेशेवर जाती है और साहसी जाती है इसलिए इन्होंने शुरू से ही अपनी देश फ्रेम की सेवा को जो राजा महराजाओं की सेनाएं होती थी उनकी सेवा करके उनको अपने गर में आश्रे दे कर करके अपने खेतों में उगने वाली जो फसल है उसके द्वारा पेट भर करके एक राश्टी चितना में अपुत योगदान दिया था ये उनका एक अलगी पहलू है सांस्कृतिक पहलू है अगर हम एक के मितल के मद्यकालिन राजनेतिक और सांस्कृतिक इतियास की बात करें उस तक की बात करें तो उसमें उन्होंने बहुत फिस्तार से छोट-छोटी बातों को समझाया है अगर वीडी महाजन का प्राचिन भारत का इतियास मद्यकालिन भारत का इतियास और आदुनिक भारत का इतियास देखें तो उसमें भी ये बाते आई है और मेक्स मूलर ने विशेश रूप से उतर भारत की जो तीन स्रेष्ट जातियां है राजपुत, जाट और गुर्जर इनको विशेश रूप से ब्रामनों के साथ समकक्ष रखा है और एक वीर्जाती के रूप में उन्होंने इन्हें इंगित किया है अगर इनकी संस्कृति और समाज की बात करें तो ये शुद्धर उप से सनातन हिंदूद मतावलम भी है प्रकर्ति की पुजा में असीम विश्वास रखते हैं राम और कृष्ण के अनुयाई हैं लेकिन गुरु नानक देव जी ने जब सिख धर्म की स्थापना की और सिख के विए योगदान दिया जाड मूलत धार्मिक सोबाव के वेक्ति होते हैं बहुत शांत सोबाव के होते हैं लेकिन इनमें एक द्रड संकल्प और प्रतिक्या की भावना जन्मजात पाई जाती है और यही कारण है कि इनमें अदब्य साहस बरा रहता है इसी बात को ध्यान मे रखते हुए जब भारत में सतरवी और अठारवी शताब्दी की शुरूवात हुई और मुगल सामराजी का लगबग पतन हो चुका था सत्रा सो साथ में जब औरंग जेव की मृत्ति होती है तो मुगल सामराजी लगबग पतन के कगार पर होता है उनके बाद जो उनके उत राजा महाराजा या यह कहिए कि छोटे-छोटे जो मिसल दार थे छोटे-छोटे जो ओहदे दार थे जमीन दार थे उनके मन में विद्रोह की भावना बढ़ ली और यहीं से जाट समाज का स्वतंद्रता के अंदोलन में योगदान ट्रेखांकित करने को मिलता है हम अगर इतियास उठा कर देखें तो यहीं से सापना के प्रियास होने लगते हैं पिशे शुप से छोटे-छोटे जो जमिन दार होते हैं वो अपने आसपास के गाहों में जो मुगल सामराज्य है और जो अंग्रेज सामराज्य ब्रिटिश इंडिया कंपनी के तत्वादान में कलक उनकारी नीतियां थी उनके किलाब एक जूट होने का प्रियास करते हैं और इसी का प्रियास था कि 1795 में बरेली में जाट रेजिमेंट की स्तापना की गए थी और उसका जो आदर्श वाक्य था वो था संगठन और वीरता मलब उसमें यह बताया विशे शुप से जहां तक मुझे पता है कि चाहे जाट मसलिम है चाहे वो सिक जाट है या विश्णोई जाट है यहां तक की गुर्जर जाट है यह इनकी उस समय जो शाक्राइं हुआ करती थी हम सब को संगठित होकर के देश की सेवा के लिए आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि विशे शुप से जो अ लोग आबस में भाई-चारा और यूँ कह सकते हैं कि समरस्ता के आधार पर एक जूट होकर के मुगल सामराज्य के साथ साथ अंग्रेश सामराज्य का विरोध करना शुरू करते हैं लेकिन उसमें नेतिकता और हमारे जो सामाजिक और सांस्कृतिक मुल्य है इन्हें यह ज कुछ रियास्तों की बात करें तो कुछ राज्जे जो राजगरानों के रूप में पन पे थे और जिन्होंने विशेश रूप से राजपुत समाज को चुनोती दी और यही कारण था कि उनकी मानिता के अनुसार मैं अपनी बात नहीं खेह रहा हूं जो अपने आपको मानते थे उच्छ उन्हों ने फिर जार सामराज्य को शत्री के रूप में स्विकार करना शुरू किया और इसी आदार पर कुछ राज्यों के नाम हम जानते हैं जैसे सिंदेग राज्य था जह सब जानते हैं महराजा सुरजमल सिंग जी इसके बाद दोलपूर भी एक चोटे राज्य के रूप में पनपा जब महराजा सुरजमल जी का निदन हो गया उसके बाद दोलपूर भी एक राज्य के रूप में पनपा जहां देशवाल थे उसके बाद अगर बात करें तो हात जोशन था हिंदों का यह यह कई एकी भारतीयों का यहां बाटीय शब्द ज्यादा उप्योगत रहेगा तो और जो भारतीयों का शोशन कर रहे तो आटिक सांस्कृति रूप में राजनितिक रूप से चेतना को दबाने का परियास कर रहे थे वहाँ इन सब चाहे वह उतरपरदेश हो चाहे मत्यपरदेश हो हर्याना ओं पंजाब यहां जो वलवगण रियासते हैं कपूरत अला राज्य है परदक्र अला राज्य था उर्द्र दोलबुर तो था ही कि हमारी सुरक्षा है तो हम शांती के पक्षदर हैं और अगर नहीं है तो हम अपने देश और हमेरी संस्कृति को बचाने के लिए सत्ता के विरुद्ध भी जा सकते हैं अगर कुछ क्रांपी कारी और स्वतंत्रता सेनानी पर हम त्यान दें तो विशेष उर्प से शहिद भगह सिंह शहिद अच्ञ करसें नाहर सिंग्ऐ और महाराज जो नावा राज्य पजजाब में था उसके और रगवीर सिंग्घ joking जिंदराज्य के प्रमुप थे इन्होंने विशिष्ट योगदान दिया और वल्लबगठ रियासत के जो राजा-नाहर सिंग थे इन्होंने अंग्रेज सामराज्य को बहुत बड़ी चुनोती दी थी यह चोटे-चोटे राज्य ज़रूर हैं जो हमें विचलित कर सकते हैं कि पिर जार जब आपस में ही संगटित नहीं थे चोटे-चोटे राज्यों में विवाजित थे तो फिर उनका क्या योगदान हो सकता है तो योगदान इस संदर में आखा जाना चाहिए कि उस समय की ततकालिंग जो परिष्टितियां थी वो भारतियों को कितनी आजादी दे रह लेती है उस लिहास से अगर हम उल्यांकन करें तो बहुत बड़ी बात सामने आती है कि इन चोटी-चोटी लियासतों के चोटे-चोटे-चोटे जमीनदारों ने भारतिये समाज में आजादी के प्रती चेतना जागरत करने में अपनी धर्ती के प्रती त्याग और समर्पन की भावना जगाने में शर्स्त्र उठा करके शोशन का विरोध करने में विशेश योगदान दिया और राश्टी-चेतना के द्रश्टी कोण से खेती करने वाला भी उतना ही राश्टी है जितना एक सेनेक सरहद पर लड़ करके राश्ट की रक्षा करता है हां उनका मात्र के योगदान से ही होगा इसमें कोई दोराय नहीं है अब हम मुख्य रूप से तीन-चार जो स्वतंतरता अंदोलन के सिनानी है उनकी जीवनी या उनके जो योगदान है उन पर बात कर लेते हैं ताकि थोड़ी सी विशे की जूब आपकता है उसको हम समझने का परियास करे सबसे पहले हम महराजा रंजी सिंग्टी के बारे हम बात करते हैं ये सीख जाट थे और अठारवी शताबदी में मुगल सामराजे के विरुद इन्होंने इस वर्ण्ष ने मोर्चा खोला था और क्योंकि इनका जन्म वर्तमान पाकिस्तान जो पश्रिमी पंजाब के लाता तो स्वबाविक है कि जहां विक्ति का जन्म होता है वो मात्रभू में सबसे प्यारी होती है और इनके पिताजी जो थे वो एक यूं कह सकते हैं कि सुबेदार थे उस समय के जो रेजिमेंट थी उसके प्रतिनिती थे तो इस लिहाज से महाराजा रंजी सिंग्ग जी ने अ अपना जो राज्य था उस राज्य को सिख धर्म के मतानुयाई साहर आगे बढ़ाने का प्रयास किया और एक आवाज बुलंद की विशेशुम से 1802 से लेकर के 1849 तक यह जो समय है वो महाराजा रंजी सिंग्ग जी का समय है और इस समय भारत में जो अंग्रेजियों की आतत हम कर ही रहे थे लेकिन आर्थिक रूप से जो जाड समाज के पास जमीन थी उसे भी हड़बने की निती अपना लेती और हम सब जानते हैं कि 1857 जो विद्रोव हुआ था वो लाट डेलोजी की हड़ब निती के का विरुद्ध ही हुआ था लेकिन उससे पहले पूरे हम उस समय की बात करते हैं सभी भारतियों में आजाधी का जंडा गुलंद करने का स्ट आजए जाते है महरजा रंजी सिंग जी को और उनोंने अपना हरी सिंग जी, उनको साथ लिया हरी सिंग नलवा जिन का नाम था और बाग से लड़ते हुए उन्होंने बाग का मुँ चीर गया था इसलिए उनको नलवा मतलब कहा जाता है, तो उनको सेनबति बनाया था और उनकी सेनापतित्व के नेत्रतु में 12 अप्रेल 1801 से उन्होंने महाराजा की उपादी गिरहन करने के पश्चाद संफून उतर भारत में अपना सामराज्य फिलाया था और ऐसा कहा जाता है इतियासकार अगर आप वीडी महाजन के हम अध्यकालिन भारत पड़ें तो उसमें साफ साफ केका है कि जब संफून भारत वर्ष में अंग्रेजों का सामराज्य था तो केवल महाराजा रंजी सिंग का राज्य ही ऐसा था जहां पर अंग्रेजों का सामराज्य स्थाफित नहीं हो पाया था और जब उनके 1849 में मृत्यू हुई उससे पहले उन्होंने लाहोर के किले से एक बहुत अच्छी बात कही थी अपना जो कैसरिया जंडा था उसे लहराते हुए कि मैं देख रहा हूँ कि आने वाले समय में ये कैसरिया मिट जाएगा और लाल रंग संपौन भारत में च्छा जाएगा तो यहां सांकेतिक रूप से उनकी चेतना का ये अर्थ था कि लाल रंग यानि अंग्रेजू के जंडे में जो लाल रंग है वो संपौन भारत पर दिरे-दिरे चा जाएगा और हो सकता है कि मेरे मृत्यू के बशात मेरा राज्जी भी उसमें शामिल हो जाए महराजर रंजी सिंग ने पहली आदुनिक भारती सेना जिसे सिख खालसा सेना भी कहा जाता है का गठन किया था और ये पूरी तरह से तकनी की आदार पर गठित की कई सेना थी जिसने अनेक युद्ध लड़े और उसमें उन्होंने विजय हासिल कि थी महराजर रंजी सिंग जी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि वो बहुत ही उदार दिल के थे नाटा कत था उनका और जब वो युद्ध लड़ रहे थे तो एक आख उनकी चली गई थी और दिकत हुई थी उनको लेकिन उन्होंने चिलियान वाला का जो युद्ध हुआ था उस से पहले ही भारत में एक ऐसी प्रश्टभू में तयार कर दी थी कि अंग्रेजियों के खिलाब जो बीगुल बजने वाला था उसको मजबूती और आधार प्रदान कर दिया उनकी सेना में इतनी वतन परस्ती थी इतना देश प्रेम था कि लाहोर के किले से लेकर के दिली के फट्य करने का जाजबा था उतर पेशावर से लेकर के सिंद्ध तक यह जो और जम्मू कश्मीर तक हिमाचल तक उनका सामराज्य था तो ये ज़ो उनका जजबा था ये जजबा वाकि तारीफिय काबिल है और उनोंने जज्या कर जोलद था उस समय सिक्षों से वसूल किया जाता था सिक जाड या जो सनातन दर्माव लंबी थे उनसे वसुत किया जाता था उनका जमकर विरोध किया था महराजा रंजी सिंग जी ने के बारे में ऐसा भी कहा चाता है कि उन्होंने मृत्यों दंडु को अपने राजे से समाप्त कर दिया था तो राश्रीच एतना का एक पहलू ये भी है कि गलती अगर होती है इंसान से तो उसके बारे में पूरी सुनवाई होनी चाहिए प्रजातंत्र और लोगतंत्र का आज जो हम सम्मान करते हैं और उसके आदार पर हम अपना देश का शाषन चल रहा है और चला रहे हैं उसमें मह सर में जो हरमंदीर साहिब के गुरुद्वारा उसको पूरी तरह से संगमरमर से बनवाया था और उस पर सोना जितना भी आज हम देखते हैं वो उन्होंने ही मढवाया था ये महाराजा रंजी सिंग का बहुत बड़ा योगदान था और उसके बाद ही उसे सोर्ण मंदिर क संग्या दी जाने लगी थी जब इनकी मृत्यू हुई तो लाहोर में इनका बहुत बड़ा समाधी स्थल बनाया गया और इनकी मृत्यू के लगबग सात महीने बाद ही अंग्रेजी जी शाशक थे गवर्णर होते थे उस समय उन्होंने लगबग पंजाब को हरबना पराजित होने के वशाथ खड़क सिंग ने अंग्रेजी जी राची में मिला लिया गया था लेकिन जो शाशक थे अठारा सो उन्पचास ता खड़क सिंग से और इस विद्व में पराजित होने के वशाथ खड़क सिंग ने अपनी जान बचा करके अपने राजी की रक्षा करनी चाही लेकिन ऐसा को ने सका और अंग्रेज उस राजी को हरबने में सफल हुए थे कुछ बातें ऐसी थी जो महराजर रंजी सिंग जी को विवादासवत भी बनाती है जैसे 1809 में लाड मिन्टो थे भारत के गवर्नर जनरल तो उनसे उन्होंने एक संदी की थी क्योंकि उन्हें पता था कि मुल्तान से लेकर के पेशावर से लेकर के दिली तक सिंद तक और यहां राजस्तान और जम्मू कश्मीर कितना बड़ा जो राज्य है उसको अगर सुरक्षित रखना है तो सभी का सहयोग लेना जरूरी है महराजर अंजी सिंग ने काशी विश्वनात मंदिर में लगबग एक टंस होना दिया था और उन्हीं की उदारता की कारण काशी विश्वनात मंदिर पर जो आज हम गुंबद पर स्वर्ण कलश देखते हैं वो उनके योगदान की कारण ही आंका जाना चाहिए उनका सांसक पर जाना चाहिए उनकी अंति मिच्छा यह थी कि उनकी पास कि सर आवाज आ रही है या मैं जोड से बोल रहा हूं बिल्कुर सही आरिये से आपके आवाज हूं ठीक करमविर जी तो महराजा रंजी सिंग जी की अंति मिच्छा ज़रूर पूरी नहीं हो सकी क्योंकि उन्होंने जो कोही नूर हीरा प्राप्त किया था उस कोही नूर हीरे का प्रियोग वो भगवान जगनात की मूर्ती की शो प्राप्त हो जाने के कारण वो उनकी अंति मिच्छा पूरी नहीं हो सकी और चिलियान वाला के युद के बश्यात अंग्रेज ये कोही नूर हीरा लेकर के महारानी विक्टोरिय थी उस समय उनकी तस्दीक में गए और उसके बाद अंग्रेजों के सियासन की शोबा बन गय तो मुगल सामराजी का जो शाहा सुजा नामक राजकुमार था उनको पानी पिलाने के बदले महाराजा रंजी सिंग जिन्ने चतुराई से उनकी पगड़ी में ये कोही नूर चुपाया था और पगड़ी बदल करके ये कोही नूर प्राप्त किया था 1813 इसमें भारत की य आज हमारे पास होता जो रंजी सिंग जी की अंती मीचा है उसे हम पूरी कर पाते लेकिन ऐसा नयों हो पाया परन्तु उनका योगदान हमेशा यही रहेगा कि उन्होंने सांस्क्रतिक रूप से अपने सामराज्य को भाइचारे के साथ सम्रिद्द किया और अंग्रे जी सा पास दस्तक हमें 1897 के विद्रों में सुनाई पड़ी थी इसके बाद अगर हम बात करें तो यह तो बहुत से सेनानी है लेकिन जो खास रुप से बात करें तो दूसरे आते हैं महाराजा सुरजमल यह भरतपुर के महाराजा थे और इनको जो है जाट सामराजे का प्लेटो भी कहा जाता है इतियास जहां तक मैं पड़ पाया हूँ जहां तक मुझे पता है डीग बरतपुर में एक तेसिल है वहाँ पर इनका 1775 में जनुर हुआ था और उसके बाद इनके पिता जो थे बदन सिंग जी वो कुछ आस्वस्त रहते थे और इन पर ज़्यादा भरोसा करते थे तो इनी का राज़ा भी शे किया गया और इनने महाराजा गोशित किया गया क्योंकि ये शुरू से ही बहादूर थे योदा थे सहसी थे नीडर थे और एक नेत्रत्र का पोशल इसके इनके अंतरगत था तो इनोंने आस्पुरोस के जो ग्वालियर राजगराना है जैपुर राजगराना है दक्षिन में अगर हम जाते हैं तो पोलकर और जो मराठा सा स्थापित करने की कोशिश की यहां तक ही मुगल सामराजी जो था उससे भी इनोंने समरस्ता स्थापित करने की कोशिश की क्योंकि इनका मानना था कि जब मनुश्य स्थाई नहीं है तो फिर सभी से दुश्मन बन करके हम अपने राजजी को सुरक्षित नहीं रख सकते हैं और हम अपनी बात को अच्छी तरह से किसी के सामने प्रस्त नहीं हो पाएंगे और हम ही आपस में लड़ेंगे तो फिक जो हमारा शोषन करेगा उसके किलाब आवास बुलन्त नहीं कर पाएंगे एक उधारण मुझे याद है कि जब पानीपत का त्रिती युद लड़ा गया था 1761 में तो सदासीव राव भाव के नेतरतों में मराठा जो सेना पती थे उनके नेतरतों में यह युद हुआ था और महाराजा सुरजमल के राज्य से होकर जब मराठा से ना गुजर रही थी तो सदासीव राव भाव को यह पता था कि मथूरा और हादरस तक इनका सामराजे पहला हुआ है फिर भी मथूरा में जो मस्जिद है वो इन्होंने नहीं गिराई है तो उन्होंने अपना एक संदेश भीजा था कि भी आपका हिंदू सामराजे है फिर आपने वो मस्जिद क्यों बनने दी और क्यों वहाँ पर इबादत होती है तो महराजा सुरजमल जी का बहुत अच्छा जवाब था और बहुती सटीक जवाब था मुझे लगता है धर्मनिर पेक्सा की जो नीती हम संविदान के अनुचेद में पढ़ते हैं और संविदान की जो बात करते हैं तो उन्होंने कहा था कि मुझे नहीं पता है कि हम स्थाई रूप से इस दर्थी पर राज्य कर पाएंगे अगर ये पता चल जाए कि स्थाई रूप से दर्थी पर मेरा ही राज्य रहेगा तो मतुरा से मजजित को हटवा दोगा और क्योंकि हम स्तायरूल से शाशक नहीं रह पाएंगे, एक समय के साथ हमारा शाशन समाप्त हो जाएगा, तो इसके बाद जो भी मुगल या पठान नेता बनेगा, उनका सामराजी होगा, वो हमारे मंदीरों को विरा देंगे और वहाँ पर मजजित बना देंगे, तो आपस स्कृति की बात को राश्टी चेतना से जोर करके जरूर देखा जाना चाहिए, 1773 ASV में भरतबुर नगर की नीव डाली गई थी, और 1732 में जब महराजा बदन सिंग जी आस्वस्त रहने लगे, तो उस समय शायद महराजा सुरजमल की आयूँ 25-26 साल की रही होगी, इनको अपना उत्रादीकारी गोशित किया और इसके बाद इन्होंने जेपूर राजगराने से लेकर के सिंधिया राजगराना और यहां तकी हॉलगर राजगराना, इन सब में आपस में मेत्री स्थापिट करने का बहुत प्रयास किया था, विशेशुब से जेपूर सामराजे, मैं जब महराजा जै सिंग की मृतिव हो गए थी, तो उनके दो बेटे थे इश्वरी सिंग और मादो सिंग वो आपस में लड़ने लगे थे, सुरज मल जी ने इश्वरे सिंग जो उनके बड़े बेटे थे, उनका समर्थन किया, और मादो सिंग जी को समझाया कि भई, ऐसे तो आपके राज्ये का विखंडर नो हो जाएगा, तो इस बात से ये पता चलता है कि उनका द्रश्टी कोन कितना अव्यापक था, वो अपने राज्यी की सुरख्षा ही नहीं चाहते थे, पोडोसी राज्यों की सुरख्षा को भी वो महता देते थे, और ये जो हमारी विदेश नीती है आज की, उसमें ये बहुत बड़ी बात है, उसके बाद 1753 में जो फिरोशा पोटला है दिल्ली के पास, वहाँ पर महराजा सुरजमल जी ने आकरमन करके अपना सामराजे वहाँ तक पहला दिया था, लेकिन कुछ समय की नजागत कहिए या कुछ यूं कह राजगराना, होलकर राजगराना, मराठे और जैपुर राजगराना के जो मादो सिंग थे, इन्होंने मिल करके इनकी खिलाब चाल चली थी और लगवग 17 राजगराने एक साथ इकटे हो गये थे उस समय, लेकिन सुरजमल जी ने कहा कि कोई बात नहीं, आप मेरा विरोध कर सकते हैं, लेकिन मेरे सस्वे को नहीं मा सकते हैं, अंत में 1757 में जो दिली के सुल्टनत है नजीबु दोला, उन्होंने एमश्या अबदाली को बार-बार आमंत्रित किया, और 1761 में जो मराठा युदु हुआ था, उससे ठकी हारी सेना, हार करके जब वापस महाराश जा कि मैं भारती हूँ, मैं इनके साथ नहीं लर सका, तो कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम ये मेरे देश की सेना है, इनकी सुरक्षा करना मेरा करताविय है, और आज भी यह जो उधारता है माहराजा सुरजमल की इनको याद किया जाता है और आज भी महाराजा सुरज मल जी का महाराज सामराजे में महाराजा सामराजे में बहुत सम्मान के साथ हाला कि सदासी उरा भाव हार गए थे और युदमें जान की बाजी ले मरे लेकिन आज भी महाराजा सामराजे में इनका उतना ही सम्मान है वासम में एक राजपुत शाशका होता है तो ये दो ऐसे स्वत्मतदा सेनानी थे जिन्होंने मद यूग के समापन और आदुनिक यूग के शुरूआत में भारत में आजादी के अंदोलन की शुरूआत की थी अगर हम आदुनिक भारत की बात करें कोई कुछ कहना चाहरा है ने आप जारी रखें डॉक्टर साब ने ने जो लास्ट के दस मिन्ट रहेंगे हम उनको समय दे जेंगे सभी शलोताओं को अब हम आदुनिक भारत की तरफ आएं तो आदुनिक भारत में बहुत आधीक मात्रा में स्वतंतरा सेनानियों का योगदान मिलता है जो जार उनको समद्र रखते हैं उनमें जो सरवबरतम हम शहिदे आजम के नाम से जने जानते हैं शहिद बहगय सिंग जी उनकी बात करते हैं उनके बारे में इतियास के आप सब भी विद्यारती रहे होंगे, सब जानते हैं, बहतर तरीके से जानते हैं, मैं बस कुछ एक दो जो गटनाए हैं, बगह सिंग जी का जो जेल जीवन था, और दो साल में उन्होंने जो मानसिक एक तरह से कहिए यत्रना जेली थी, और राश् में वो बहुत, यूँ कह सकते हैं, आकरोशित हो गयते हैं, और गांधी जी तक के विरोध में चले गये थे, लेकिन जब उन्हें पता चला कि नहीं यह ऐसा नहीं है, गांधी जी ने वास्ताओं में आजादी के लिए भारतियों को संग्रटित करने का काम किया और अभी भ कर रहे हैं, तो फिर से उनके अनुयाई बन करके उनके अंदोलन में भाग लेने लगे, लेकिन चोरा-चोरी कांट के बाद जब यह अंदोलन स्थगित हो गया, तो शहीदे आजम भगत सिंग कुछ अलग करना चाहते थे, उन्हें इस तरह से दीरे-दीरे आजादी हांसिल करना शायद उनके विचारों की बात नहीं थी, क्योंकि वो शुरू से एक तो काल मार्स के विचारों पर प्रभावित थे, और दूसरे लेनेन के विचारों से प्रभावित थे, तो उस समय वारत में संदरशेकर आजाद एक महत्वण सतंत्रा सेनानी थे, उन्होंने हिंद बगए सिंग जी ने एक अच्छा काम ये किया कि चंदर शेकर आजाद से हाथ मिलाया क्योंकि वो उनकी विचारों के थे और उनके सयोग से उन्होंने अपने जो नौजवान भारत सभा जो संगठन था उसको हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसेशन के साथ मिला लिया और फि युगाओं को तयार करना जो अपना तनमन ही वलिदान नहीं करते एक छोटी उम्र में शहीद हो करके समाज के लिए आदर्श बनें एक राश्ट्री चेतना का प्रतीक बनें और यही इनकी ऐसी सोच थी जिसके कारण उन्होंने तीन गटनाओं में विशेश रुक से बाग रहे थे कि शांती पुरुक परदर्शन में लाठी मार करके कोई आजादी के अंदोलन को कैसे कुचल सकता है भारतियों की आवाज को कैसे कुचल सकता है यह तो एक तरह से राजजिंतिक और सेनिक हत्याचार हुआ तो उन्होंने उस समय जो जेपी सांडर्स थे लाहूर के पुलीस अदिक्षक थे उनकी गोली मार करके अपना जो साथी था वटुकेश्वर्दत उनके साथ सायोग से गोली मारी और एक बहुत बड़ा उपदेश एक बहुत बड़ा संदेश अंग्रेजी सामराज्य को दि हम आदुनिक भारतिये हैं और हम आदुनिक विचारदारा के लोग हैं, हम आपसे दबने वाले नहीं हैं, आप हमारी चेतना को कुचल नहीं सकते हैं फिर बटुकेश्वर्द दतो और दोनों वहां से जान बचा कर नदारद हो गए और उसके बाद एक गटना गटी कि ब्रिटिर्स सामराज्ये की जो सेंटरल असेंबली थी उसमें उन्होंने बम फैंकने की तयारी की और इसका एकमात्र उद्देश यही था कि अंग्रेजों क कानों तक ये आवाज पहुंचाना कि भारती मरे नहीं है भारतियों की चेतना मरी नहीं है आप हमारी आवाज सुनते नहीं हो वो आवाज हम आपको सुनाना चाते हैं फिर संसत का जो सभागार था आठ अप्रेल 1929 को अंग्रेज सरकार को जगाने के लिए बगए सिंग जी बाकी बहुत सारी बाते हैं उनके बारे में करने के लिए क्योंकि बहुत कुछ मुझे एतियास की किताब मिल गई थी और उससे बहुत कुछ मैंने सीखा है तो एस पी सांडर्स की हत्या और सेंडरल असेंबले में बम फेंगना है ये दो ऐसी गटना है थी जिसके कारण अंतिकारी बदलाव लाया और उनकी सोच को आगे बढ़ाने में महतिकुन की योगदान दिया उनकी एक बात जो मुझे उन्होंने उसके बाद वो गिरबतार हो गए ये सब हम जानते हैं और जान बूझ कर गिरबतार हो गए थे और उनकी इच्छा थी कि उनको गोली मार कर उनके मार दिया जाए उनको फांसी नहीं दी जाए क्योंकि जब उस समय पंडिज मदन मौन माल विए मात्मा गांधी जैसे नियता उनके जान बचाने के लिए अंग्रेजियों से बार बार गुहार कर रहे थे और इस बात की सुचना जब बगे सिंग जी को मिली तो उन्हे मतलब यह असा लगा था कि यह मेरे शहीद होने का अफमान है यह मुझे मरने क्यों नहीं दे रहे हैं इसके बाद उन्होंने में नास्तिक हूँ एक पत्र लिखा और यह पत्र केरल का पत्र है। उसमें उनकी शहेद हो जाने के बाद परकाशित हुआ था। इनकी यह था झाए यह पंग्त्रों के सामने दो पंग्तियों के रूप में रखना चाहता हूं। उन्होंने कहा था कि मुझे गोली से उड़ा दो और जो आवाज गोली की गुझेगी और मेरा जो खून बिक्रेगा चितनी जगे छीटे पड़ेंगे उतने शहीद उतने वीर भारत से और उत्पन होंगे और ये गोली की आवाज भारतियों के कानों तक पहुंचेगी और शा देश के लिए इतनी बड़ी सूच रखता हो यह बहुत बड़ी बात होती है इसके बाद महाराजा मेहंदर सिंग जी का नाम हम ले सकते हैं वह एक पत्रकार थे वह एक समाज से भी थे वह एक सिक्षा भी थे और क्या कहते हैं उन्होंने समाज में आदुनिक जो कण्या यूगदाने जैसे पहला व्याक्यान होगा था आरे समाज पर में सुन रहा था बहुत अच्छा व्याक्यान था आरे समाज की स्थापना के जो शुरूआती परियास ते उसमें उनका बहुत बड़ा योगदान था और ऐसा हम कह सकते हैं कि उन्होंने मतुरा के पास जो में प्रेम माविद्याले की स्थापना उनके परियासों से हो पाई और आर्या समाज का जो परियास था उसको उन्होंने एक तरह से प्रगति दे करके राष्टी सिक्षा निति में और राष्टी चेतना जगाने में बहुत बड़ा काम किया था हाला कि अगर बहुत बड़ा परिचे है मैं इतना तो नहीं केप आँगा महाराणा में परताफ सिंग जी ने विश्य शुक से तक्निकी सिक्षा को बढ़ावा दिया और तक्निकी सिक्षा के साथ-साथ जब उनके आजादी के प्रियास को भरत में दबाये जाने लगा तो वो यूरोप की यात्रा पर निकले वहां से रूस गए और रूस में जो कैसर था उनसे सयोग मांगा जब वहां से सयोग नहीं मिला तो अफगानिस्तान की धर्ती तक आकरके उन्होंने एक अंत्रिम सरकार की गोश्णाटी और उसके राष्टपत्री और प्रदानमंत्री वे स् दिलाने में उनका बहुत बड़ा योग दा और भी है मैं अंतिम बात कर रहा हूं चुद्री राम सिंग जी की यह करनाल के बल्ला के पास बल्ला गांव है यहां के रहने वाले थे इनके पास ज्यादा सेना नहीं थी इन्होंने सेना का गठन पी नहीं किया लगवग 900 के दो बार इन्होंने 1857 की जंग में इनका सामना हुआ था और दो बार पराजित किया था लेकिन क्योंकि संक्या कम थी और अंग्रेज एक बहुत बड़ी रेजिमेंट थी एक बहुत बड़ी सेना की टुपरी थी तो अंत में जब यूं कह सकता है कि फठान और सिक पोज के सा अंग्रेज सेना तोप के गोले लेकर आई तो चोदरी राम सिंग जी ने बहुत बादूरी से युद लड़ा उनके सभी सेनिक लड़ते हुए शहीद हुए और अंत में वो भी लड़ते हुए शहीद हुए और भी योदा है जो बहुत कुछ याद आ रहे हैं जिसे जाते हैं सुरज मल जी उनके बेहनों ही थे तो स्वाबावी कहें कि रिष्टेदार होने के नादे उनके बहुत सारी विशेष्टा है और उनके बहुत सारी गुन के अंदर आये और इन्होंने 17 वर्ष में ही यूं कह सकते हैं कि ताज बोशी जो इनकी हुई थी उस 17 राजितिक चेतना जगाने का प्रयास किया अंतते 9 जनवरी 1858 को महराजा वलवगर रियासत के जो महराजा थे नार सिंग जी उनको अंग्रेजों के द्वारा फांसी पर लटकाया गया और उसका उद्दिश ही यही था कि आजादी का अंदोलन दव जाए लेकिन जो होनहार होता है उसे कोई नहीं रोग सकता अंग्रेज जैसा न कर सके और इस तरह से सबी समाज के सअधे सबी नेताओं के सअधे और विशेशुद से जाड समाज के जो करांतीकारी सोच के विखे थे राजा थे शहीद थे उनकी सोच से हम आजादी तक पहुंचे और आज हम खुλ बढ़ाते रहना चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साब आपने समाज के बारे में जो बाते बताई हैं उसके लिए अरे इतनी जानकारी नहीं थी मैंने शुरू में बता दिया था कि इतनी जानकारी नहीं नहीं आप बोलिए मैं कुछ जानकारिया और देना चाहूंगा मैं सभी उपस्तित जनको देखिए ये अलग-अलग वैशे तो कोई नया टोपिक नहीं था यह हमारा क्योंकि सहीद भगत सिंग जी को महारा जरण जीत को सुरुज मल जी को हरी सिंग नलवा इत्यादी को हम सभी जानते हैं पर एक व्यक्ष्यान माला हमने जो प्रारंब की है उसमें हमारा उदेश से ये है कि हमारे जो नोजवान पीडिया हैं ओ ये भी तो जान पाएं कि हम जो जाती पर था समाज क्या है इन के बारे में इसी माधम से तो हम जान पाएंगे कि अब मैं आपको यहां विद्वत जनने और खोज पूर्ण जान पाएं रेना चाहूंगा कि स्वामी विवेकानंद के गुरू को आप सभी लोग जानते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि मारा स्वामी राम किरसन परम हंस के अध्यात्मिक गुरू हुए है मरंत तोता पुरी जी अब मरंत तोता पुरी जी अर्याना जिले में गाउं है कैथल इस गाउं मैं सुरी कैथल जिला है उसमें एक गाउं है बाबा लदाना इसी नाम से फेमस है आप चेक कर सके हैं वहां के मांत थे और ये इत्ते फाक भी है जाट जी की ओव जाट विरादरी है और ये मैं नहीं कह रहा विद्वजन कहीं है सोचे कि भई जाट ने वैक्षान दिया जाटी ब जी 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 नासा में को पहला वेज्ञानिक गया वो भी अरियाना से था जाट विरादरी का था उसकी अतिरिकते सेट छाजुराम का मैंने जिकर किया जब आजादी के अंदोलन के लिए चंदा इक खटक किया जा रहा था नोजवानों दोवारा अब मेरे बिवानी जिले के ही नजदी के गाउं है अलग पुरा गाउं है उनका इसार के बारे में अगर आप जानते हैं तो जाट कोलेज उन्हों ने ही बनवाया था और भी संस्ताएं हैं या तक कि उन्हों ने पक्का मकान बनवाने के लिए भी अंगरे जो से अनुमती ली थी और आपकी नोलिज के लिए एड़ोकेट बता दू विद्वजन की खेतों में हम पका मकान आज भी नहीं बना सकते बगएर परमीशन के वह अलग भी से है कि हम अपने खेतों में बना ले तो उन्हों ने जब दान के लिए उनके पास लोग गए तो यह कहा था भी कलकत्ता में पूरे में आप दान म लिए आज भी ओ सेट चाजुराम कहलाते हैं पूरे संसार के एक मात्रे से जाट हैं जो सेट कहलाते हैं उसके अतरिकत एक और मैं आपको जानकारी दे दूँ इस संसार में अनेक सहीद हुए हैं इस तरी पुरुस जवान किन्तु एक सहीद गाउं भी है और विवानी जिला के अंदर ही है सहीद गाउं रुणात उसमें भी अधिकतर जो बिरादरी थी और जाट ही थी अठारा सो सतावन की करांती में उन लोगों ने भी बढ़ चड़ के भाग लिया था जाट जी मैं बता दूँ कि अंग्रोज्यों ने उस पूरे गाउं की प्रोपर्टी को निला ने रोड रोलर के नीचे उनको कुछलवा दिया आज उस सड़क का नाम लाल सड़क के नाम से है इतना खून वहाँ हो गया तक उस सड़क को नाम ही लाल सड़क हो गया उसमें ये एक मातर का गाउं है विद्वच्जन कि पूरे संसार में इंसान तो सहीद हुए किन्तों ग नाम कोई प्रोपर्टी नी जैसे हर जगे अपनी पंचैत की जमीन या वगारा वगारा जो होती है ये मेरे गाउं इस वागे यह है कि वह गाउं मैंने देखा भी है और मेरे गाउं के बिल्कुल साथ लगता गाउं है तो हमारा उदेश से नई पापुलेशन को ने जो लो इसार जिला के तैते गाउं है उसका नाम ही किंदर है आज भी किंदर है आप सर्च करके देख सकते हैं तो अलग-अलग जानकारियां व्यक्तियों को मिले इसलिए हमने इस व्यक्षान माला का प्रारम किया है आगे भी हम इसको जारी रखेंगे दो-तिन दिन में अगले व्यक नहीं करवाई है अपना नाम संस्तागा नाम और मेल आईडी चैट वोक्स में लिख दें आके आपको सर्टिविएट जारी किया जाए अलग से हम फीड़बैक जारी विद्वजन इसलिए नहीं करते क्योंकि हमारा उदेश से सर्टिविकेट बाटना नहीं है ग्यान बाटना तो ये चीज़ें स्थाई हैं इसकी अतिरिक्त भी अगर आपके पास ऐसी कोई जनकारिया हैं हमारे ऐसे सहीद विखती हैं जिनके बारे में बहुत कम